Hello students, good evening. Myself Manoj Jangid, team chemistry CLC Sikar. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बच्चों solution of paper first JEE mains chemistry sixth minor. और स्टार्ट करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर वन से। देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है आपको, Ag2S NaCN aqueous solution के साथ रिएक्ट कर रहा है बेटा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट कर रहा है। कंपाउंड X का फॉर्मेशन हुआ है, साथ में Na2SO4 का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है डियर। और स्टेप सेकंड में बच्चों जो कंपाउंड X का फॉर्मेशन हुआ है ये जिंक मेटल के साथ सिल्वर और साथ में एक कंपाउंड Y का फॉर्मेशन कर रहा है। देखेंगे किस तरह से यहाँ पर ये रिएक्शंस पॉसिबल होंगे। तो बच्चों इनिशियली अगर आप फर्स्ट रिएक्शन को देखते हैं तो फर्स्ट रिएक्शन में Ag2S जिसे सिल्वर ग्लांस कहते हैं, ये NaCN के साथ कंबाइंड होगा, एक्वा Solution है, साथ में ऑक्सीजन को यूज करते हैं ताकि रिएक्शन रिवर्सिबल ना हो जाए। कंपाउंड X जो फॉर्म होगा ये कंपाउंड एक कॉम्प्लेक्स है बच्चों, जो कि Metallurgy में आप देखते हैं NaAgCN का होल ट्वाइस, सिल्वर का साइनाइड के साथ कॉम्प्लेक्स बनेगा सोडियम अर्जेंटोसाइनाइड, साथ में Na2SO4 का फॉर्मेशन होगा। तो कंपाउंड X जो है ये तो हो जाएगा बेटा NaAgCN का होल ट्वाइस, ठीक है डियर। अब ये जो कंपाउंड X है, कंपाउंड X क्या दिख रहा है, कॉम्प्लेक्स NaAgCN का होल ट्वाइस और साथ में जिंक मेटल के साथ रिएक्ट किया है। और ये जिंक कैसा है बेटा, मोर रिएक्टिव मेटल है, ध्यान रखेंगे ये जिंक कैसा है, मोर रिएक्टिव मेटल है बच्चों। और ये मोर रिएक्टिव मेटल इस कॉम्प्लेक्स से इस सिल्वर मेटल को डिस्प्लेस कर देगा बच्चों, यहाँ सिल्वर को डिस्प्लेस कर देगा और जैसे ही सिल्वर को डिस्प्लेस करेगा तो एक अनदर कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो जाएगा बच्चों, ये होगा Na2ZnCN का होल फोर, इस तरह का कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, ठीक है डियर, जिसे Y कहा गया है, साथ में सिल्वर मेटल रिड्यूस हो जाएगा डियर, ठीक है। ये है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का Solution, यानी कि compound X is compound X is NaAgCN का whole twice and compound Y is Na2ZnCN whole four. It means answer should be third. Third option is correct for question number one, ठीक है डियर। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर टू पढ़ते हैं। When Cu plus two solution reacts with excess of Ki, which of the following statements is correct? Copper plus two ion Ki के एक्सेस के साथ रिएक्ट करेगा तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ऐसा आपसे पूछा है। देखें बच्चों क्या रिएक्शन होगा जब Cu plus two Ki के एक्सेस में रिएक्ट करेगा, तो Cu plus two को पोटेशियम आयोडाइड एक्सेस के साथ जब कंबाइन करेंगे तो इनिशियली बच्चों CuI2 का फॉर्मेशन होगा साथ में के प्लस आयंस एक्वा Solution में ऑब्टेन होंगे। अब बच्चों ये जो सी यू आई टू है ये कैसा है, लेस स्टेबल होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ कॉपर प्लस टू में है, आयोडीन माइनस वन में है, और कॉपर प्लस टू कैसा है बच्चों, strong oxidising agent. Copper plus two को कहेंगे strong oxidising agent. I minus कैसा है बेटा, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट। तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट इक्वली जब रिएक्ट करेंगे तो बच्चों यहाँ रेडॉक्स रिएक्शन होगा और ये C U I two C U two I two में कन्वर्ट हो जाएगा, साथ में आयोडीन इवॉल्व होगा, आई टू फॉर्म होगा। तो आयोडीन तो माइनस वन से जीरो में ऑक्सीडाइज हो चुका है, कॉपर प्लस टू से प्लस वन में रिड्यूस हो चुका है। इस तरह का रेडॉक्स रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। ये सी you to I to का प्रेसिपिटेट बनेगा जो कि इनविजिबल दिखाई देगा Solution में, और ये जो आई टू है इसका वॉयलेट कलर होगा। दोनों जब मिक्स होंगे तो Solution जो होगा वो डार्क ब्राउन दिखाई देगा या ब्राउन कलर्ड Solution दिखाई देगा, जिसमें C U two I two precipitate बना लेगा बच्चों। इस तरह का रिएक्शन देखने को मिलेगा, यानी कि a dark brown solution is obtained in which precipitate of C U two I two is invisible. Precipitate कैसा हो जाएगा, इनविजिबल दिखाई देगा। इसका मतलब आंसर थर्ड होना चाहिए बेटा, ठीक है dear, third option is correct for this solution, ठीक है डियर। नेक्स्ट आगे चलते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ें बेटा, क्या क्वेश्चन है देखेंगे। When KMnO4 is heated with fused KOH then the product form is, बेटा KMnO4 को KOH के साथ कंबाइन कर रहा है। Question number three, KMnO4 potassium permanganate और इसका रिएक्शन कर रहा है KOH के साथ। बच्चों ध्यान रखें KOH कैसा है, strong base, KOH is strong base, और स्ट्रॉन्ग बेसिक मीडियम में ये KMnO4 बच्चों K2MnO4 में रिड्यूस हो जाता है, Mn प्लस सिक्स में मूव कर जाता है। यहाँ मैग्नीज प्लस सेवन में था और प्लस सेवन से प्लस सिक्स में रिड्यूस हो जाएगा। ये रहेगा प्रोसेस ऑफ रिडक्शन, ठीक है डियर। इस तरह से manganese Mn plus seven to Mn plus six move करता है जब मीडियम कैसा स्ट्रॉन्ग बेसिक है। यहीं पर अगर KOH के प्लेस पर कोई वीक बेस होता लाइक NH4OH, अगर वीक बेसिक मीडियम होता तो मैग्नीज प्लस सेवन से प्लस फोर में मूव करता, यानी कि MnO2 का फॉर्मेशन हो सकता था बच्चों, ठीक है। तो अभी का आपका आंसर जाना चाहिए K2MnO4, जिसका कलर होगा बच्चों green, green coloured substance K2MnO4 का फॉर्मेशन होगा बच्चों, ठीक है डियर। आगे चलते हैं, ये था question number three. Next question number four देखते हैं बेटा। तो क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़ें एक बार। क्वेश्चन नंबर फोर है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन अकर्स because.
लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है, इसके लिए रीजन पूछा हुआ है और ऑप्शंस क्या क्या दे रखे हैं डियर, देखेंगे। First option is F orbital electrons are easily lost, गलत बात। F orbital and incompletely filled, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है उससे। फिर कह रहा है F orbital electrons are poor shielders of nuclear charge, बिल्कुल सही बात है। अगर शील्डिंग इफेक्ट की बात करें तो मैक्सिमम शील्डिंग इफेक्ट होगा एस इलेक्ट्रॉन के लिए, देन पी इलेक्ट्रॉन के लिए, देन डी इलेक्ट्रॉन्स के लिए, और मिनिमम शील्डिंग इफेक्ट होगा बेटा एफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए। तो एफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो न्यूक्लियस के इंक्रीज होने वाले 32 यूनिट से पॉजिटिव चार्ज को क्या करेंगे, प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे। और जब शील्डिंग इफेक्ट इतना नहीं होगा, यानी कि पॉजिटिव चार्ज को जब प्रोटेक्ट ही नहीं कर पाएगा, तो साइज क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, या फिर ये कह सकता हूं कि जो न्यूक्लियस का पॉजिटिव चार्ज है वो आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों को रिलीज नहीं होने देगा। इसलिए क्या हो रहा है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन पॉसिबल है। और लास्ट इलेक्ट्रॉन रिलीज नहीं होने देगा तो उनकी जो वैलेंसीज है वो भी कहूंगी डिक्रीज हो जाएंगी बेटा, ठीक है। एक और बात, यहां पर जो फोर डी सीरीज है और फाइव डी सीरीज है, फोर डी सीरीज के एलिमेंट्स का जो साइज है वो फाइव डी सीरीज के एलिमेंट्स के इक्वल हो जाता है ड्यू टू लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, क्योंकि फाइव डी सीरीज में जो इलेक्ट्रॉन है बेटा वो किसमें, एफ सबसेल में ही है, और एफ सबसेल का जो शील्डिंग इफेक्ट वो कैसा है, पुअर है। तो फोर एफ सीरीज में और फाइव एफ सीरीज में दोनों में ही एफ इलेक्ट्रॉन्स का जो शील्डिंग इफेक्ट है वो कैसा देखने को मिलेगा, पुअर मिलेगा। बट फोर एफ यानी कि four D series to five D series जब मूव करेंगे तो आपको जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा, और जब इंक्रीज होता हुआ जेड इफेक्टिव दिखेगा तो जेड इफेक्टिव साइज को कॉन्ट्रैक्ट कर देगा, जिसे लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहा जाता है बेटा, ठीक है डियर। तो answer should be third for question number fourth. और हम ऐसा कह सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए size of four D almost equal to the five D due to lanthanide contraction, ठीक है डियर। रीजन क्या लिख रहे हैं अपन, poor shielding effect, poor shielding effect की वजह से ऐसा हो पा रहा है, ठीक है डियर। तो बच्चों आगे चलते हैं, ये था क्वेश्चन नंबर फोर, आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। और फिफ्थ क्वेश्चन क्या है देखें। फिफ्थ क्वेश्चन है बच्चों, correct order of increasing acidic nature for the following. आपको कुछ ऑर्डर्स दिए हैं और एसिडिक नेचर का इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा हुआ है। बच्चों ध्यान रखें, ऐसा अगर ऑक्साइड्स की एसिडिक नेचर का ऑर्डर आ जाए तो आपको बस एक ही बात चेक करनी है, acidic strength of oxide is directly proportional to the oxidation number of central metal ion, ठीक है डियर। तो आप देख सकते हैं यहां पर जितने भी ऑक्साइड्स आपको गिवन है बच्चों, एमएनओ, एमएनओ में ऑक्सीजन में माइनस टू होगा तो मैग्नीज में प्लस टू चार्ज होगा, ठीक है डियर। इसके बाद M N two O three, M N two O three में अगर बात करें तो सिंगल मैग्नीज पर चार्ज प्लस थ्री ऑब्टेन होगा, क्योंकि नेट माइनस सिक्स को टू में डिवाइड करेंगे तो plus three plus three divide होगा। इसके बाद एम एन ओ टू में मैग्नीज पर चार्ज जनरेट होगा बेटा प्लस फोर, और लास्ट एम एन ओ थ्री में अगर चार्ज की बात करें बच्चों तो प्लस सिक्स होगा सिंगल मैग्नीज पर, और M N two O seven में अगर मैग्नीज का चार्ज चेक किया जाए बच्चों तो ये प्लस सेवन दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं मैंने जो ऑर्डर लिखा है ये ऑक्सीडेशन नंबर के डिक्रीज होने का, सॉरी ये जो मैंने ऑर्डर लिखा है ये oxidation number of central metal ion का इंक्रीज होता हुआ ऑर्डर है बेटा, ठीक है। तो यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो लगातार क्या हो रही है बेटा, इंक्रीज होती जा रही है। और अगर oxidation number of central metal ion increase कर गया, मैंने कहा अगर oxidation number of central metal ion increase कर गया तो आप कहेंगे एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगा, यानी कि आपको ऑर्डर मिलना चाहिए कुछ ऐसा, ये होगा increasing order of acidic strength, increasing order of acidic strength, ठीक है डियर। कंसेप्ट क्या है, oxidation number directly proportional to the acidic strength, oxidation number is directly proportional to the acidic strength, ये आपको नोट करना पड़ेगा, ठीक है डियर। और ऐसा आंसर दिख रहा है बेटा फर्स्ट, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर जाएगा बेटा फर्स्ट। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, which are correct order, first chromium then manganese then iron. किसके रेस्पेक्ट में बात कर रहा है, मेल्टिंग पॉइंट के बारे में। तो बच्चों मेल्टिंग पॉइंट जो है वो किस पर डिपेंड करता है, अनपेड इलेक्ट्रॉन की नंबर पर डिपेंड करता है बच्चों। अगर बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव में तो क्रोमियम के पास कॉन्फ़िगरेशन होता है बच्चों three D five four S one, तो यहां पर नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना है, सिक्स है। मैग्नीज की बात करें कॉन्फ़िगरेशन होता है बेटा three D five four S two, but ये तो पेयर्ड है और डी फाइव अनपेयर्ड है, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आर फाइव. और आयरन की अगर बात कर रहे हैं बच्चों तो आयरन का कॉन्फ़िगरेशन होता है three D six four S two, ये पेयर्ड है और डी सिक्स में अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखेंगे बच्चों तो एन इक्वल टू फोर दिखेगा। अब आप देख सकते हैं मेल्टिंग पॉइंट जो है वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की नंबर डिक्रीज होगी तो मेल्टिंग पॉइंट भी क्या करेगा, डिक्रीज करता जाएगा बच्चों। बट काम की बात सुन लो, काम की बात ये यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसा है, डी फाइव है, और डी फाइव कैसा है बेटा, हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है। और अगर D five half filled configuration है तो इसका मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज कर जाएगा बेटा, ठीक है। D five is half filled configuration और हाफ फील्ड होगा तो इसका मेल्टिंग पॉइंट आयरन से कम दिखाई देगा।
क्रोमियम का तो ज्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि मैग्नीज में डी फाइव है, हाफ फील्ड है, मोर स्टेबल है। इधर भी क्या होगा, आयरन का डिक्रीज होने के बजाय मैग्नीज का मेल्टिंग पॉइंट कम दिखेगा। रीजन क्या है, D five half filled stable configuration, और डी फाइव अगर हाफ फील्ड है, स्टेबल है, तो मैग्नीज की जो बॉन्ड फॉर्मेशन करने की टेंडेंसी है वो डिक्रीज कर जाएगी बेटा। ये मेटेलिक बॉन्ड बनाने की जो स्ट्रेंथ है इसकी पुअर हो जाएगी। इसलिए मैग्नीज और जिंक, कैडमियम, मरकरी जिनके डी सबसेल कंप्लीटली फुलफिल होते हैं, उनके मेल्टिंग पॉइंट जनरली कैसे होते हैं बेटा, पुअर होते हैं, लो होते हैं, और इसलिए जिंक, कैडमियम, मरकरी को वॉलेटाइल मेटल्स भी कहा जाता है due to low melting point. ठीक है डियर, तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर वन। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन इनकरेक्ट है। सेकंड ऑप्शन देखिए बेटा, मैग्नीज, क्रोमियम और वेनेडियम, सेकंड आईपी का ऑर्डर पूछा है, और अगर सेकंड आईपी की बात कर रहा है तो आप वन इलेक्ट्रॉन रिलीज, आप वन इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दो, और वन इलेक्ट्रॉन रिलीज करने के बाद उस एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नोट कर लो, जिससे अपन आईपी कैलकुलेट कर सकते हैं बेटा। देखिए किस तरह से चेक करेंगे। फिफ्थ में ही सेकंड ऑप्शन को अगर देखना है तो एलिमेंट्स गिवन है बेटा मैग्नीज, देन क्रोमियम और वेनेडियम, इस तरह का आईपी का ऑर्डर दे रखा है, और वो भी कौन सा, आईपी टू, सेकंड आईपी की बात कर रहा है। तो मैंने मैग्नीज का अभी अभी ये देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख रखा है three D five four S one, तो वन इलेक्ट्रॉन रिलीज करते ही मैग्नीज, सॉरी क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या है three D five four S one, तो क्रोमियम से वन इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दो यहाँ से, तो क्रोमियम में तो बचेगा बेटा थ्री डी फाइव, और मैग्नीज का कॉन्फ़िगरेशन कितना है three D five four S two, तो वन इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे तो ये हो जाएगा three D five four S one, और वेनेडियम इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है बच्चों three D three four S two, one electron release करेंगे तो यहां रह जाएगा three D three four S one. तो मैक्सिमम जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन दिख रहा है वो क्रोमियम में है, इसका मतलब सेकंड आईपी सबसे ज्यादा किसका होगा बेटा, क्रोमियम का होगा। इसके बाद साइज के या जेड इफेक्टिव के अकॉर्डिंग देख लेंगे, इसका एटॉमिक नंबर कितना है ट्वेंटी फाइव, और वेनेडियम का कितना बेटा ट्वेंटी थ्री। ऐसे केस में मैग्नीज का साइज कैसा होगा, स्मॉल होगा या जेड इफेक्टिव ज्यादा होगा, इसलिए मैग्नीज का आईपी सेकंड ज्यादा होगा किससे, वेनेडियम के। इस तरह से आपको ये ऑर्डर मिलना चाहिए था, यानी कि आईपी टू का ऑर्डर होना चाहिए था क्रोमियम, मैग्नीज देन वेनेडियम। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन भी कैसा है बेटा, इनकरेक्ट ऑप्शन है। आगे चलें, थर्ड ऑप्शन देखें, E naught M plus two to M, यानी कि आपसे एसआरपी रिडक्शन पोटेंशियल की बातें कर रहा है, क्रोमियम, मैग्नीज देन आयरन। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मैग्नीज ऊपर आना चाहिए था, मैग्नीज का एसआरपी बेटा क्रोमियम से थोड़ा सा ज्यादा होना चाहिए था, ठीक है डियर। कब, जब सी आर प्लस थ्री से सी आर या सी आर प्लस टू से सी आर जब मूव करेगा, तो यहां पर ये ऑर्डर जो है इनकरेक्ट दिखाई दे रहा है, ये भी एक्वस मीडियम में ये ऑर्डर इनकरेक्ट है बच्चों, ठीक है, थर्ड भी इनकरेक्ट है। नेक्स्ट फोर्थ ऑप्शन देखो, V O two plus vanadium पे चार्ज चेक करो, C R two O seven minus two chromium पे चार्ज चेक करेंगे, और M N O four minus manganese पर चार्ज चेक करेंगे। तो यहां पर अगर चार्जेस देखे जाएं बेटा तो वेनेडियम प्लस फाइव में आ रहा है, वी ओ टू प्लस में वेनेडियम सेंट्रल मेटल पे चार्ज प्लस फाइव है, C R two O seven minus two में सेंट्रल एटम क्रोमियम पे चार्ज प्लस सिक्स है और M N O four minus में सेंट्रल एटम मैग्नीज का चार्ज बेटा प्लस सेवन है। अब बच्चों एक बात सुनो, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जो है सेंट्रल एटम का ऑक्सीडेशन नंबर लगातार इंक्रीज कर रहा है। अगर ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज कर रहा है तो आप कहेंगे ऑक्सीडाइजिंग पावर या एसिडिक स्ट्रेंथ भी इंक्रीज करेगा। ऑक्सीडाइजिंग पावर जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बेटा किसके, oxidation number of central metal ion. इसका मतलब फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बेटा फोर हो जाएगा। इस तरह से अपन बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के आंसर की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए आप आंसर देंगे बेटा फोर्थ। ठीक है बच्चों, अब आगे चलते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स का Solution जिसमें हमने आंसर सेलेक्ट किया फोर्थ। नेक्स्ट अब बात करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखें, क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ रहे हैं अपन, which strong reducing species is, कौन सा इनमें से स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है ये आपको पूछ रहा है। फर्स्ट दे रहा है एफ ई प्लस थ्री, तो एफ ई प्लस थ्री तो हो नहीं सकता क्योंकि F E plus three electrochemical series में बेटा बहुत नीचे चला जाएगा। एफ ई प्लस थ्री का जो एस आर पी है वो बहुत ज्यादा होगा और S R P inversely proportional होता है बेटा रिड्यूसिंग पावर के। एस आर पी ज्यादा होगा तो रिड्यूसिंग पावर बेटा कम हो जाएगी, इसलिए एफ ई प्लस थ्री की रिड्यूसिंग पावर कम देखने को मिलेगी। Then C R plus two, हाँ C R plus two strong reducing agent है बिकॉज क्रोमियम का जो कॉन्फ़िगरेशन है बच्चों जनरली ग्राउंड स्टेट में होता है three D five four S one. अब अगर बात करें तो प्लस टू में टू इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दो तो सी आर प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन बच्चों क्या बचेगा, थ्री डी फोर और ये हो जाएगा फोर एस जीरो। अब मेरी बात सुनो बेटा, यहाँ डी फोर है और प्लस टू से वन इलेक्ट्रॉन यहां से गया है और वन इलेक्ट्रॉन यहां से गया है। ऐसे केस में क्रोमियम प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन क्या बचेगा, डी फोर कॉन्फ़िगरेशन यहां पर रह गया है। अब काम की बात यह है कि डी फोर से ये डी फाइव होना चाहेगा, ठीक है, तो strong reducing species, strong reducing species तो बहुत ही है बेटा जो इजीली इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दें, ठीक है। तो अब बात करें इसमें एसआरपी के बेसिस पर, तो एसआरपी ऑफ क्रोमियम जो है बेटा मोर नेगेटिव होता है, SRP of C R plus two more negative होगा, ठीक है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से आप इसको चेक कर सकते हैं। Then M N plus two, M N plus two का एसआरपी भी कंफर्टेबली ज्यादा होगा और एन आई प्लस टू का एसआरपी भी बेटा बहुत नीचे आता है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में एन आई, इसलिए ये भी स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट नहीं हो पाएगा। तो यहां पर देखा जाए तो सबसे बढ़िया आंसर जो दिखेगा वो सी आर प्लस टू दिखेगा, यानी कि सेवंथ में मोस्ट रिड्यूसिंग एजेंट जो होना चाहिए वो सी आर प्लस टू होना चाहिए, ठीक है डियर।
तो Cr plus two is more reducing as compare to the another ions, इसलिए सेवंथ का आंसर आप देंगे Cr plus two, more reducing is Cr plus two. ठीक है डियर, आगे चलते हैं। ड्यू टू, अब Cr plus two answer क्यों दिया है, ये Cr plus two answer दिया बेटा SRP की वजह से। SRP मोर नेगेटिव होगा, लेस होगा, और SRP कम होगा तो रिड्यूसिंग पावर बेटा ज्यादा देखने को मिलेगी, इसलिए Cr plus two का रिड्यूसिंग पावर आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है बच्चों। ठीक है डियर, आगे चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर एट देखें। Question number eight, among the following the correct statement is, first, between ammonia and PH3 phosphine, ammonia is better electron donor because the lone pair of electrons occupies spherical in s orbital and is less directional. गलत बात है, अमोनिया के जो लोन पेयर है वो sp3 hybridized orbital में होता है बेटा, ठीक है, जो कि मोर डायरेक्शनल होता है। क्योंकि अगर बीबीटी से अमोनिया का स्ट्रक्चर देखा जाए बच्चों, तो अमोनिया में सेंट्रल एटम कौन है, नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन के आउटरमोस्ट सेल का कॉन्फ़िगरेशन होता है बच्चों two S two two P three. अब टू एस सबसेल में टू इलेक्ट्रॉन है ग्राउंड स्टेट में, और टू पी सबसेल में कितना है बच्चों, one two three, three half filled electron है। बनाना क्या है आपको, एन एच थ्री मॉलिक्यूल। देखना बेटा, अब इस एन एच थ्री मॉलिक्यूल को फॉर्म करने के लिए आपको थ्री एटम्स ऑफ हाइड्रोजन को शेयर करना पड़ रहा है। फर्स्ट हाइड्रोजन यहाँ शेयर करेगा, सेकेंड हाइड्रोजन यहाँ शेयर करेगा, और थर्ड हाइड्रोजन यहाँ शेयर करेगा। बेटा अब ये एस ऑर्बिटल है टू एस, और ये टू पी के ऑर्बिटल्स हैं, तो हाइब्रिडाइजेशन अगर देखा जाए तो वन एस ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहा है और थ्री पी ऑर्बिटल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऐसे केस में हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा बेटा S P three. Hybridization of ammonia molecule is S P three, and जैसे ही ओवरलैपिंग होगा बच्चों, तो ओवरलैपिंग के थ्रू अब इन चारों ऑर्बिटल्स को अब क्या बोलेंगे अपन, sp3 hybridised orbital बोलेंगे। हाइब्रिडाइजेशन होने के बाद जब तक एटम सेपरेट था तब तक बात अलग थी, अब ये एटम जैसे ही ओवरलैप करेगा या मॉलिक्यूल बन जाएगा तो जितने एटॉमिक ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते हैं बच्चों उतने ही क्या होता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल या हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर sp3 hybridised orbital कितने बन पा रहे हैं, फोर हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बनेंगे, यहाँ पर फोर हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बनेंगे। और अगर फोर हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल अगर बन चुके हैं तो आप कहेंगे कि जो लोन पेयर है वो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल में है। और हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल कैसे होते हैं बेटा, डायरेक्शनल होते हैं। Hybridized orbitals are more directional. So another option देखेंगे, Second option is between ammonia and PH3, PH3 is better electron donor, गलत बात है। अमोनिया मोर इलेक्ट्रॉन डोनर है क्योंकि इसके पास नाइट्रोजन जो है उसका साइज छोटा है, और अगर नाइट्रोजन का साइज स्मॉल होगा तो आप कहेंगे कि नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होगा, electron density is high on the nitrogen atom, इसलिए ये अमोनिया का जो नाइट्रोजन है वो मोर लोन पेयर डोनर होगा। ठीक है डियर। थर्ड ऑप्शन देखें, between ammonia and phosphine, ammonia is a better electron donor, बिल्कुल सही बात है, because the lone pair of electrons occupies sp3 orbital and is more directional, बिल्कुल सही है। तो एट्थ क्वेश्चन में आपको आंसर देना पड़ेगा बेटा थर्ड, थर्ड ऑप्शन सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 देखें बच्चों, white phosphorus on reaction with NaOH gives PH3 as one of the products, this is a, ठीक है डियर। तो क्वेश्चन नंबर 9 के लिए मैं इधर रिएक्शन लिखूंगा किस तरह से व्हाइट फॉस्फोरस P4 solid, जो कि व्हाइट फॉस्फोरस है बच्चों, ये व्हाइट फॉस्फोरस बच्चों NaOH के साथ यानी कि बेसिक मीडियम के साथ रिएक्ट करेगा तो कंपाउंड बनेगा बच्चों NaH2PO2 और साथ में PH3 gas, ये रिएक्शन होगा। व्हाइट फॉस्फोरस को जब NaOH के साथ रिएक्ट करेंगे तो NaH2PO2 और साथ में PH3 gas का फॉर्मेशन होता है बच्चों। अब यहां पर इनिशियली फॉस्फोरस मॉलिक्यूल पर चार्ज जीरो है, NaH2PO2 में फॉस्फोरस पर चार्ज बच्चों प्लस वन है, यहां फॉस्फीन में फॉस्फोरस पर चार्ज बच्चों माइनस थ्री है। देखना फॉस्फोरस जीरो से माइनस थ्री मूव कर रहा है, क्या हुआ होगा? Reduction of phosphorus atom, decrease in positive charge और इंक्रीज इन नेगेटिव चार्ज। यहां फॉस्फोरस जीरो से प्लस वन मूव कर रहा है, increase in positive charge, process क्या हुआ है बेटा? ऑक्सीडेशन प्रोसेस। तो फॉस्फोरस का ही तो रिडक्शन हो रहा है, फॉस्फोरस का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसलिए प्रोसेस को कहेंगे बच्चों disproportionation. This reaction is disproportionation reaction, reaction is disproportionation in question number 9। ठीक है dear, it means answer becomes second for question number 9, answer becomes second for question number 9। आगे चलें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 देखें। PbO2 reacts with concentrate HNO3, then gas evolve is। PbO2 को कंसंट्रेट HNO3 के साथ रिएक्ट किया जाए तो कौन सा गैस इवॉल्व होगा, ऐसा आपसे क्वेश्चन नंबर 10 में पूछा है बेटा। तो in case of question number 10, PbO2 plus concentrated HNO3 और यहां पर फॉर्मेशन होगा बेटा PbNO3 का होल ट्वाइस लेड नाइट्रेट और साथ में ऑक्सीजन गैस इवॉल्व होगा बेटा। ठीक है, ना तो NO2 बनेगा ना NO बनेगा, ठीक है डियर, because यहाँ Pb प्लस फोर में है और ये HNO3 भी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ठीक है डियर, तो बच्चों ये Pb प्लस टू में रिड्यूस हो जाएगा Pb प्लस फोर से, और ऑक्सीजन जो है माइनस टू से बेटा जीरो में चला जाएगा। इस तरह का आपको केस दिखाई देगा। तो oxygen gas is evolve During concentrate HNO3 and PbO2 reaction. It means answer become second. Tenth question में आंसर जाएगा बेटा सेकंड, ऑक्सीजन गैस। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 देखें। The acid having oxygen single bond oxygen bond is, पूछ रहा है किसमें ओ ओ लिंकेज है। ठीक है डियर, देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन क्या है, H two S two O three thiosulphuric acid. और अगर थायोसल्फ्यूरिक एसिड की स्ट्रक्चर देखेंगे बेटा तो आपको H two S two O three कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये है H two S two O three जिसमें ओ लिंकेज एब्सेंट है बच्चों, यहाँ एस एस लिंकेज तो है बट ओ लिंकेज नहीं है। सेकंड ऑप्शन देखना H two S two O six, इसे कहेंगे डाईथायोनिक एसिड। क्या ये डाईथायोनिक एसिड जिसमें एस एस लिंकेज मौजूद होगा, इस तरह का इसका स्ट्रक्चर दिखेगा, double bond O double bond O और two O H are possible in case of H two S two O six, H two S two O six. यहां पर भी ओ लिंकेज एब्सेंट है, कौन सा लिंकेज प्रेजेंट है बच्चों, एस एस लिंकेज प्रेजेंट है। थर्ड ऑप्शन देखें H two S two O eight martial acid, यहां पर sulphur double bond oxygen double bond oxygen single bond O H, यहां पर ओ सिंगल बॉन्ड ओ यानी कि ओ लिंकेज आएगा, यहां double bond O double bond O और यहां पर क्या बन जाएगा ओ एच। तो देख सकते हैं इस मार्शल एसिड में ओ सिंगल बॉन्ड ओ दिखाई दे रहा है, इट मींस थर्ड ऑप्शन में आपको ओ लिंकेज दिखेगा। Fourth H two S four O six देखें बच्चों, तो H two S four O six की अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे, जिसे कहेंगे बेटा tetrathionate acid, H two S four O six, ये ऐसा दिखेगा जैसे H two S two O six था। देखो बच्चों यहाँ फोर एटम्स ऑफ सल्फर हैं, इस तरह से लिंकेज बनाएंगे, यहाँ double bond O double bond O, यहाँ double bond O double bond O, यहाँ सिंगल बॉन्ड ओ एच और यहाँ सिंगल बॉन्ड ओ एच। तो देख सकते हैं इस H two S four O six में भी ओ लिंकेज एब्सेंट है। तो ओनली मार्शल एसिड ही ऐसा है बेटा जहां पर आपको ओ लिंकेज दिख रहा है, इसलिए इलेवंथ क्वेश्चन का आंसर थर्ड जाएगा बेटा। ठीक है डियर, ये था क्वेश्चन नंबर 11 का Solution. आगे चलें बच्चों, अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 12। तो अगर क्वेश्चन नंबर 12 की बात कर रहे हैं आप, पूछ रहा है क्वेश्चन क्या है देखो पढ़ेंगे। The number of S S bonds in sulphur trioxide trimer, जिसका फॉर्मूला दे रखा है एस थ्री ओ नाइन। बच्चों एस ओ थ्री का होल थ्राइस, जब सल्फर ट्राइऑक्साइड ट्राइमर बनेगा, एस ओ थ्री का होल थ्राइस का जब फॉर्मूला आप लिखेंगे तो फॉर्मूला बन क्या रहा है एस थ्री ओ नाइन। अब बच्चों एस थ्री ओ नाइन की स्ट्रक्चर बनाकर देखें आप तो आपको पता लगेगा कि इस स्ट्रक्चर में कितने एस एस लिंकेज हैं, कितने एस ओ एस लिंकेज हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इसके ट्राइमर से मिल जाएगी। तो बच्चों ध्यान दें, एस ओ थ्री जो है सल्फर ट्राइऑक्साइड, इसका ट्राइमर जब बनाओगे तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या बन रहा है एस थ्री ओ नाइन। बच्चों इसकी स्ट्रक्चर देखो, सबसे पहले सल्फर टू ऑक्सीजन इस तरह से ऐड कर दूंगा और सल्फर से कोऑर्डिनेट बॉन्ड से ऑक्सीजन को मैं इस तरह से ऐड करूंगा, ठीक है डियर, इस तरह से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाऊंगा। यहां पर भी सल्फर के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड से मैं टू एटम्स ऑफ ऑक्सीजन को ऐड करूंगा। यहां पर एस ओ और अनदर सल्फर एटम को यहां पर, और इस सल्फर से भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड से मैं टू ऑक्सीजन एटम्स को ऐड करूंगा। अब बच्चों ये सल्फर इस सल्फर के साथ एस ओ एस लिंकेज बनाकर इस तरह से अरेंज हो जाएगा। अब बेटा कितने सल्फर है काउंट करो, वन सल्फर, टू सल्फर और ये थ्री सल्फर, थ्री सल्फर हो चुके हैं। ऑक्सीजन काउंट करो नाइन है कि नहीं, one two three four five six seven eight nine, बोलो क्या नाइन ऑक्सीजन एटम्स हैं। अब आप देख सकते हैं कहीं पर भी यहां इस स्ट्रक्चर में एस एस लिंकेज नहीं दिख रहा है, तो मैं कहूंगा एस एस बॉन्ड्स जो होंगे उनका नंबर जीरो हो जाएगा बेटा। एस एस बॉन्ड्स कितने होंगे, जीरो। बट अगर एस ओ एस लिंकेज आपसे पूछता, एस ओ एस बॉन्ड्स की नंबर आपसे पूछता बेटा, तो यहां पर आप कहते three S O S bonds are present in the trimer of S O three molecule. ठीक है डियर, आगे चलते हैं बच्चों। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो नेक्स्ट बेटा देख रहे हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन क्या है देखें, concentrated nitric acid upon long standing turns yellow brown due to the formation of. तो कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री जो है, हाँ तो बच्चों आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं question number thirteen. Concentrated nitric acid upon long standing turns yellow brown due to the formation of. H N O three जो है ये कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री बेटा एयर में ऑक्सीडाइज हो जाता है और ऑक्सीडाइज होकर बेटा एनओ टू गैस रिलीज करता है, और एनओ टू गैस का कलर कैसा है बेटा, ब्राउन, ये रेडिश ब्राउन कलर गैस है, इसी की वजह से बेटा concentrate H N O three reddish brown colour का हो जाता है या पीले भूरे रंग का हो जाता है। तो आंसर जाएगा एनओ टू गैस। थर्टींथ में आप आंसर देंगे सेकंड। ठीक है डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ फोर्टीन्थ देखें बेटा। फोर्टीन क्वेश्चन में क्या करा है, extra pure nitrogen can be obtained by heating. कौन सी ऐसी रिएक्शन है या कौन सा ऐसा सब्सटेंस है जिससे आप highly pure nitrogen gas obtain कर सकते हैं बेटा, देखेंगे तो अमोनिया को जब कॉपर ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करते हैं तो N2 gas का फॉर्मेशन होता है बच्चों। ये कॉपर ऑक्साइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, N2 gas provide करता है और वाटर का फॉर्मेशन कर लेता है साथ में। ठीक है डियर, परंतु ये हाईली प्योर नाइट्रोजन नहीं है क्योंकि यहाँ पर वाटर बन रहा है साथ में। ठीक है, और अमोनियम नाइट्रेट को जब आप डिसोसिएट करेंगे बेटा तो ये N2O nitrous oxide और साथ में टू मोल्स ऑफ वाटर का फॉर्मेशन करेगा, यहां से भी नाइट्रोजन नहीं मिल सकता। थर्ड को देखें तो NH4 का होल टू है C R two seven, ammonium dichromate है, इसको थर्मली डिकम्पोज करेंगे तो N2 gas plus C R two O three plus four moles of H two का फॉर्मेशन होगा। इसका मतलब ये भी सब्सटेंसेस के साथ मिल रहा है, ये भी हाईली प्योर नहीं हो सकता।
और लास्ट बेरियम एजाइड यानी कि बी ए एन थ्री का होल ट्वाइस, बेरियम एजाइड हो चाहे सोडियम एजाइड हो बच्चों, किसी भी एजाइड को थर्मली डिकम्पोज करोगे तो हाईली प्योर नाइट्रोजन इवॉल्व होगा। ये बेरियम मेटल में रिड्यूस हो जाएगा, यहाँ बेरियम पे चार्ज प्लस टू है, यहाँ जीरो में रिड्यूस हो जाएगा। और ये जो नाइट्रोजन है ये आपको बच्चों एन टू गैस की फॉर्म में दिखाई देगा। यहाँ पर आपको three moles of N two gas दिखाई देंगे। और यहाँ से जो मेटल, ये मेटल है ये तो सॉलिड है तो बॉटम में रहेगा, ये नाइट्रोजन गैस आप इजीली सेपरेट कर सकते हैं, इसलिए ये जो नाइट्रोजन होगा वो कैसा होगा, हाईली प्योर होगा। तो आपका आंसर होना चाहिए fourth for highly pure nitrogen और एक्स्ट्रा प्योर नाइट्रोजन। ठीक है डियर, आगे देखें question number fifteenth, the product form in the reaction of SOCl2 with white phosphorus. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए जब व्हाइट फॉस्फोरस P4 को SOCl2 के साथ, SOCl2 के साथ कंबाइन करोगे थायोनिल क्लोराइड के साथ, तो PCl3 gas का फॉर्मेशन होता है बेटा। यहां पर फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड बनता है, याद रखेंगे आप इसको, और साथ में SO2 gas evolve हो जाएगा, PCl3 plus SO2 gas का फॉर्मेशन कर लेगा ये। ठीक है डियर, तो फिफ्टींथ क्वेश्चन में आंसर जाएगा फर्स्ट। फिफ्टींथ क्वेश्चन में PCl3 is correct answer. Next आगे चलें बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, the first group reagent is dilute HCl, which of the following do not belong to the group first. तो ग्रुप फर्स्ट में बेटा वो कैटायन होते हैं जिनमें प्लस वन चार्ज होता है जनरली, ठीक है। तो Ag plus, Pb plus two और Hg two plus two ये फर्स्ट ग्रुप में होते हैं। Pb plus two थोड़ा बहुत फर्स्ट में होता है, बाद में सेकंड में प्रेसिपिटेट किया जाता है। Hg plus two, ये Hg plus two बेटा फर्स्ट ग्रुप में नहीं होता है। Hg plus two ना होकर कौन सा होता है, Hg two plus two को फर्स्ट ग्रुप में रखा गया है, इसलिए आपका आंसर होना चाहिए Hg plus two. It is not included in first group. It mean sixteenth question number sixteen का आंसर होगा फोर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर देंगे four, Hg plus two is not included in first group. Further आगे चलते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के बारे में। क्वेश्चन क्या है देखें, which of the following sulphides of group second is orange coloured. तो बच्चों कॉपर सल्फाइड CUS ये ब्लैक कलर का होता है, याद रखना है, CUS black colour का होता है, CdS yellow colour का होता है बेटा, A S two S three arsenious sulphide, ये भी येलो कलर का होता है बेटा। और antimony sulphide S B two S three, ये ऑरेंज कलर्ड सल्फाइड है डियर, इसका कलर होगा ऑरेंज, तो antimony sulphide is orange coloured sulphide. Okay dear, तो answer will be fourth for question number seventeenth. आगे चलें क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन नंबर एटीन देखें बेटा, एटीन्थ क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं अपन। The group reagent for fifth group radicals, fifth group radicals के लिए ग्रुप रिएजेंट होगा बेटा अमोनियम कार्बोनेट। तो answer will be first, ammonium carbonate in the presence of N H four O H is added for barium, strontium and calcium. And barium, strontium और कैल्शियम के लिए B A plus two, S R plus two and C A plus two, इन सब के लिए ग्रुप रिएजेंट लेते हैं बेटा अमोनियम कार्बोनेट एन एच फोर का whole twice C O three in the presence of N H four O H, precipitate बनेंगे बी ए सी ओ थ्री का व्हाइट पीपीटी, स्ट्रोंशियम कार्बोनेट का व्हाइट पीपीटी और कैल्शियम कार्बोनेट का व्हाइट प्रेसिपिटेट। तो answer will be ammonium carbonate for question number eighteenth. आगे चलें नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पढ़ रहे हैं बेटा अपन। Specific conductance of zero point zero one M KCl solution. ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखेंगे बेटा, अच्छा क्वेश्चन था। Specific conductance of zero point zero one M KCl, KCl solution की मोलरिटी दे रखी है जीरो पॉइंट जीरो वन एम, यानी कि मोल पर लीटर। ठीक है डियर, और स्पेसिफिक कंडक्टेंस मींस के दे रखा है, के का मैग्नीट्यूड दे रखा है एक्स साइमेन सेंटीमीटर इनवर्स, यानी कि ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। ठीक है, अब when the conductivity cell is filled with point zero one m KCl and conductance is observed by, यानी कि जो कंडक्टेंस G है जो कि वन अपॉन आर के इक्वल होता है, इसका वैल्यू दे रखा है बेटा Y साइमेन। हाँ तो बच्चों कंडक्टेंस G जो कि वन अपॉन आर के इक्वल है, इसका कंडक्टेंस का मैग्नीट्यूड दे रखा है Y साइमेन और सेंटीमीटर इनवर्स, सॉरी साइमेन यानी कि ओम इनवर्स, ये आपको दे रखा है कंडक्टेंस का वैल्यू ओम इनवर्स में। अब बच्चों फॉर्मूला होता है K equal to the one upon R into L by A. L by A कौन है बेटा? सेल कांस्टेंट है। ये कौन है यहां पर? Cell constant. और K कौन है बेटा? स्पेसिफिक कंडक्टेंस। ये वन अपॉन आर कौन है? G है, कंडक्टेंस है। तो K equal to G into cell constant अपने को कैलकुलेट करना है, तो सेल कांस्टेंट जिसको एल बाई ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये कितना हो जाएगा, के बाई जी हो जाएगा। ठीक है डियर, तो cell constant equal to the K upon G, specific conductance कितना है, एक्स दे रखा है और कंडक्टेंस कितना है वाई, तो यहां से सेल कांस्टेंट आ गया बेटा X upon Y, cell constant आ गया है सेल के लिए एक्स अपॉन वाई। फिर कह रहा है when the same cell is filled, यानी कि उसी सेल की बात कर रहा है तो सेल कांस्टेंट सिमिलर रहेगा। With point zero one M H two four the observe conductance was Z, यानी कि अब जो कंडक्टेंस हो गया वो जेड हो गया है साइमेन। यहां पर सेंटीमीटर बस काउंट नहीं करें, बेसिकली ये कंडक्टेंस कौन है, जी है बेटा। Then specific conductance of point zero one M H two four is, ठीक है डियर, तो वापस से एच टू फोर के लिए के का फॉर्मूला लगाऊंगा, K equal to the G into L by A, cell constant. K पूछा हुआ है, जी दिया हुआ है कितना जेड, और एल बाई ए का वैल्यू तो निकाल चुके हैं सेम सेल के लिए, कितना है एक्स अपॉन वाई। तो यहां से स्पेसिफिक कंडक्टेंस के का वैल्यू आएगा जेड एक्स अपॉन वाई, ये आपका आंसर जाएगा। Z X upon Y is the specific conductance for H two S four solution. ठीक है dear, it means answer will be third for nineteenth question. Next question देखिए बेटा, question number twenty, when a lead storage battery is discharged, यानी कि लेड स्टोरेज बैटरी को डिस्चार्ज कर रहा है तो SO2 is evolve, गलत बात। जब लेड स्टोरेज बैटरी बेटा डिस्चार्ज होती है तो H two S O four use में आता है, और H two S O four use में आएगा तो P B S O four का फॉर्मेशन होता है। लेड सल्फेट कंज्यूम नहीं होता, लेड सल्फेट का फॉर्मेशन होता है, बट जब रिचार्जिंग होती है तो दोनों इलेक्ट्रोड्स पर सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो आप कहेंगे H two S four is consumed, answer होना चाहिए ट्वेंटी क्वेश्चन का fourth, H two S four is consumed यानी कि एच टू एस फोर यूज में आता जाता है और उसका डेंसिटी बेटा डिक्रीज होता जाता है। ठीक है डियर, तो ट्वेंटी का answer four. Next question number twenty one देखें, the standard EMF of the cell in which the reaction M N O four minus plus F E plus two five plus eight H plus ion gives Mn plus two plus five Fe plus three plus four moles of water occurs is, यानी कि E not cell दे रखा है zero point five nine at twenty five degree Celsius, the equilibrium constant for the given reaction approximately. ठीक है डियर, तो आपको क्वेश्चन में ई नॉट सेल दिया है बच्चों। अब क्वेश्चन में ई नॉट सेल डायरेक्ट दे रखा है और के इक्विलिब्रियम पूछा हुआ है, तो बेटा जो गिवन रिएक्शन है इक्विलिब्रियम की बातें जब करेगा तो ई सेल तो जीरो हो जाएगा। At the condition of equilibrium, at the condition of equilibrium मैं लिख देता हूं एट इक्विलिब्रियम, At equilibrium E cell, E cell equal to zero but E naught cell not equal to zero. ठीक है बच्चों, अब बच्चों ई नॉट सेल और के इक्विलिब्रियम के साथ रिलेशन क्या है देखो, E naught cell equal to the zero point zero five nine one upon N log base ten K equilibrium. इस तरह का रिलेशन आपको ई नॉट सेल और के इक्विलिब्रियम का दिखेगा बेटा। अब मेरी बात सुनो, आपको ई नॉट सेल का मैग्नीट्यूड कितना दिया है, 0.59 वोल्ट, और फॉर्मूले में क्या है 0.0591। रिएक्शन से एन वैल्यू चेक कर ले बेटा, मैग्नीज पर चार्ज कितना है, M N O four minus में plus seven, M N plus two में प्लस टू में चला गया, मतलब 5 इलेक्ट्रॉन का चेंज हो रहा है, यानी कि number of moles of transferred electron 5 हो जाएगा। N value is 5 by the reaction. ठीक है dear, now log base 10 K equilibrium, इस तरह लिखेंगे इसको। अब बच्चों सुनो, 5 को इधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा 0.59 इंटू फाइव, अपॉन में नीचे ले आओ इसको 0.0591, और इधर बचेगा कितना, लॉग बेस 10 के इक्विलिब्रियम, इस तरह से लिखेंगे अपन। अब इसको डिवाइड कर दो तो ये 10 टाइम्स डिवाइड हो रहा है और 10 इंटू फाइव फिफ्टी बचेगा बेटे। तो यहां से लॉग बेस 10 के की वैल्यू तो कितनी आ रही है बेटा, 50, और वो भी पॉजिटिव में है, इसलिए पॉजिटिव एंटीलॉग कर दो। पॉजिटिव एंटीलॉग करेंगे तो के इक्विलिब्रियम का मैग्नीट्यूड आपको मिलेगा बेटा 10 to the power fifty. K equilibrium obtain होगा 10 to the power fifty. It means answer will be third. For question number 21 answer will be third. आगे चलें बच्चों, question number 22, the specific conductance of a standard, sorry, specific conductance of a saturated solution of AgCl. Saturated solution of AgCl के लिए स्पेसिफिक कंडक्टेंस कितना है, K, K दे रखा है 1.86 into ten to the minus six ohm inverse centimetre, centimetre inverse या siemens centimetre inverse, and that for water is 6 into ten to the minus eight siemens centimetre inverse. ठीक है dear, the solubility of AgCl यानी कि AgCl solution की मोलरिटी या सॉल्युबिलिटी आपको कैलकुलेट करनी है बच्चों। ठीक है डियर, अच्छा क्वेश्चन है, देखें कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये है क्वेश्चन नंबर 22। सबसे पहले बच्चों जो सैचुरेटेड SOLUTION की स्पेसिफिक कंडक्टेंस गिवन है उसमें से आप वाटर की स्पेसिफिक कंडक्टेंस को माइनस कर दो तो आपके पास प्योर AgCl की स्पेसिफिक कंडक्टेंस मिल जाएगी बेटा। ठीक है डियर, इस क्वेश्चन का कंसेप्ट ही यही है, specific conductance of AgCl is equal to the specific conductance of AgCl solution Saturated solution minus specific conductance of water. यहां से AgCl की स्पेसिफिक कंडक्टेंस फाइंड कर लेंगे बेटा। तो specific conductance of AgCl solution कितना दिया है, 1.86 into ten to the power minus six minus water की कितनी है, 6 into ten to the power minus eight. ठीक है डियर, यहां से AgCl की स्पेसिफिक कंडक्टेंस निकाल लेंगे तो ये के AgCl यहां से मिल जाएगा कितना बेटा, इसको पावर में इंक्रीज कर दो आप, पावर इंक्रीज करोगे तो इसको लिख लेंगे 186 into ten to the power minus eight और ये रह जाएगा 6 into ten to the power minus eight. बच्चों 186 में से 6 को माइनस कर दूंगा तो 180 बचेगा और साथ में ten to the power minus eight common आ जाएगा। अब बच्चों इसको आप क्या नोट कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 18 into ten to the power minus seven. इस तरह का स्पेसिफिक कंडक्टेंस के AgCl के लिए मिल गया है। और यूनिट क्या है, ohm inverse centimetre inverse. Unit का विशेष ध्यान रखें आप। अब बच्चों के आ चुका है, पाई एम यानी कि पाई इक्विवेलेंट दे रखा है क्वेश्चन में, आपको ब्रैकेट में लिखा हुआ है, तो आप यहां से फॉर्मूला लगा देंगे pi equivalent infinite is equal to K into thousand upon M. अगर मोलरिटी कैलकुलेट करें तो एम लिखें, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है तो नॉर्मलिटी आना चाहिए था बेटा यहाँ पे, ठीक है। बट काम की बात यह है कि AgCl का बैलेंस फैक्टर तो वन है, तो चलो मैं ऐसे लिख देता हूँ सीधे ही, AgCl का बैलेंस फैक्टर वन है तो नॉर्मलिटी इक्वल टू मोलरिटी ले लिया जाएगा। अब बच्चों सुनो, ये पाई यानी कि आपको इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कितनी दे रखी है, 137.25 इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। के कितना आ रहा है, 18 into ten to the power minus seven into thousand upon M. और हमको यहाँ से एम यानी कि मोलरिटी यानी कि सॉल्युबिलिटी आपको फाइंड करनी है, कैलकुलेट करनी है। तो molarity equal to solubility is equal to the कितना हो जाएगा, ये आपको मिलेगा बेटा 137.25 divided by 18 into ten to the power minus seven और इंटू में कौन है बेटा, थाउजेंड। यहां से इसको कैलकुलेट कर लें आप, तो सॉल्युबिलिटी ऑफ AgCl ऑब्टेन होगा, ये ten to the power three cancel हो जाएंगे, बचेगा कितना 137.25 अपॉन ये रह गया 18 into ten to the power minus four. यहां से कैलकुलेट करें और आपको आंसर मिलेगा सॉल्युबिलिटी के लिए। ठीक है डियर, ये था क्वेश्चन नंबर 22 का Solution. आगे बढ़े बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। Na2SO4 के एक्वा Solution का इलेक्ट्रोलाइज कर रहा है। A dilute aqueous solution of Na2SO4 is electrolyzed using platinum electrodes. काम की बात है, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड्स जो कि इनर्ट इलेक्ट्रोड्स है बेटा। इनर्ट इलेक्ट्रोड्स की प्रेजेंस में जब इलेक्ट्रोलाइसिस होगा तो बच्चों products at cathode and anode आपसे पूछ रहा है, तो चलो इधर लिख देता हूं क्वेश्चन नंबर 23।
In the presence of platinum electrodes. Aqueous solution को इलेक्ट्रोलाइज करेंगे तो टू टाइप्स ऑफ आयंस मिलेंगे बेटा। Na2SO4 aqueous, ये डिकम्पोज होगा two Na plus plus SO4 two minus. बच्चों वाटर भी आयनाइज होगा, two moles of water dissociate into two H plus plus two O H minus. तो वाटर भी आयनाइज होगा एक्वा Solution में और सोडियम सल्फेट भी आयनाइज होगा, two types of cation and two types of anion मिलेगा। अब बात करेंगे कैथोड की, तो कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन, और पहले वो कैटायन कैथोड पे जाता है जिसका एसआरपी ज्यादा होगा। तो H plus का एसआरपी सोडियम से ज्यादा है बच्चों, इसलिए two H plus two electron gain करेगा और कैथोड पर हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी बेटा। तो कैथोड पर तो मिलेगी हाइड्रोजन गैस। बात करें एनोड की, तो एनोड पर बच्चों कौन जाता है, एनायन, और एनोड पे होता क्या है, ऑक्सीडेशन। तो सल्फेट और OH में से ध्यान दें, एनोड पर वह एनायन पहले जाएगा जिसका एसआरपी लो होगा। तो OH माइनस का एसआरपी लो है बेटा, इसलिए two OH minus H two O liquid बनाएगा, हाफ O2 gas form करेगा, साथ में टू इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा। ये ऑक्सीडेशन हुआ है एनोड पर, जहां से क्या मिल रही है, ऑक्सीजन गैस, और कैथोड पे क्या प्रोड्यूस हो रही है, हाइड्रोजन गैस। तो answer are at cathode hydrogen, at anode oxygen. It means answer will be first according to cathode and anode. Twenty third का आंसर देंगे बेटा फर्स्ट। आगे चलें बच्चों, क्वेश्चन नंबर 24 देखें। Question number 24, for a reaction P A plus Q B, P A plus Q B form product, product का फॉर्मेशन किया है, ठीक है डियर। आगे कह रहा है the rate law expression is R equal to the K into active mass of A power small L and active mass of B power small M. Question में आपसे पूछा क्या है देखेंगे तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 24 में आपसे कह रहा है P plus Q जो है वो L plus M के इक्वल होगा या ग्रेटर होगा या मे बी इक्वल और मे not be equal, या P plus Q equal to L plus M, इस तरह का आपको रिलेशन दिया हुआ है। तो P and Q तो क्या है, रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री है, और L और M जो है वो रेट इक्वेशन में दिया हुआ है, ठीक है डियर। तो ये जरूरी नहीं है बेटा कि L और M P plus Q के बराबर हो, कुछ भी हो सकता है बेटा, ठीक है डियर। ये तो आपको रेट इक्वेशन पे ही डिपेंड करेगा।
रेट इक्वेशन के अकॉर्डिंग ही आप इसकी बात कर सकते हैं। कैसे? सपोज करो बेटा एक एग्जांपल देखना, two moles of N two five decompose होता है बेटा four moles of N O two gas, ठीक है, और ओ टू गैस, इस तरह से डिसोसिएट होता है। अब यहां पे तो P क्या आ रहा है, टू आ रहा है बेटा, स्टोइकियोमेट्री तो कितनी है टू, बट जब रेट इक्वेशन लिखा जाएगा बेटा इस रिएक्शन के लिए तो R equal to K into active mass of N two five की पावर वन आता है। तो बेटा ये तो L जो है वो तो वन है और P जो है वो कितना है टू है। ऐसे केस में आप कह सकते हैं कि जो P प्लस Q है वो L प्लस M के इक्वल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो answer should be third, answer should be third for question number twenty four, for question number twenty four. ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के लिए है, तो हम कह सकते हैं मे बी और may not be, P plus Q may और मे नॉट बी इक्वल, ठीक है डियर। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पढ़ रहे हैं। A first order reaction is fifty percent completed in twenty minutes at twenty seven degree Celsius, ठीक है, and in five minute at forty seven degree Celsius, ठीक है। The energy of activation of the reaction is, ठीक है डियर। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, सबसे पहली बात आप वन टॉप इक्वेशन लगाएंगे, log base ten K two upon K one is equal to the E A upon two point three zero three R into T two minus T one upon T one T two, ठीक है डियर। तो log base ten K two upon K one is equal to E upon two point three three R into T two minus T one upon T one T two. अब टी वन टी टू को केल्विन में यूज करेंगे तो टी वन तो हो जाएगा बेटा थ्री हंड्रेड केल्विन, टी वन तो हो गया आपके पास थ्री हंड्रेड केल्विन, और टी टू कितना हो जाएगा two seventy three plus forty seven कर दें तो ये हो गया थ्री ट्वेंटी केल्विन, ठीक है डियर। अब आपको के वन और के टू की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी बच्चों। तो 50% कंप्लीट हो रहा है 20 मिनट में, इसका मतलब हाफ लाइफ दे रखा है बेटा, 20 मिनट जो है वो क्या है, हाफ लाइफ है। 50% रिएक्शन कंप्लीट हो रहा है 20 मिनट्स में, तो आपको डायरेक्टली उसने फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का हाफ लाइफ दे दिया है। अब जब हाफ लाइफ पता है तो के का वैल्यू निकाल सकते हैं आप, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए बच्चों, for first order reaction T half, half life का फॉर्मूला होता है zero point six nine three upon K, zero point six nine three upon K. Half life कितना है बेटा ट्वेंटी मिनट्स, zero point six nine three, यहां से के की वैल्यू निकालेंगे बेटा, तो के वन मिल जाएगा यहां से, के वन का मैग्नीट्यूड आ जाएगा बेटा K one equal to the zero point six nine three upon twenty, इस तरह से यहां से के वन निकालेंगे। इसके बाद के टू कैलकुलेट करने के लिए आप फर्स्ट ऑर्डर की इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन यूज कर लेंगे बच्चों। तो फर्स्ट ऑर्डर का इंटीग्रेटेड इक्वेशन के टू के लिए मैंने लगाया, तो के टू डायरेक्ट लिख रहा हूं उसको equal to two point three zero three upon time log base ten, percentage में बात कर रहा है, ठीक है, hundred upon hundred minus fifty percent ही अगला कितने में हो रहा है, पाँच मिनट में कंप्लीट हो रहा है, बट फोर्टी सेवन डिग्री Celsius पर कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ टाइम कितना लेंगे, फाइव मिनट लेंगे बेटा। यहाँ से आप फाइव मिनट टाइम रख के के टू का मैग्नीट्यूड फाइंड कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो यहाँ से के टू आ जाएगा और वहां से के वन निकाल लिया बेटा। ये के टू और के वन की वैल्यू आप इस फॉर्मूला में पुट करेंगे और यहाँ से टी टू और टी वन आपको मैंने लिखे हुए हैं। आर का वैल्यू देख लें, जूल में पूछ रहा है तो आर का वैल्यू कितना लेंगे, एट पॉइंट थ्री वन फोर, ठीक है डियर। और यहाँ से सोल्व करेंगे तो एक्टिवेशन एनर्जी आपको किलो जूल में ऑब्टेन हो जाएगी बच्चों। यहाँ से इस तरह से डेटा पुट करें, ये के वन के लिए, ये के टू के लिए, और फिर log K two upon K one put करें, एक्टिवेशन एनर्जी फाइंड करना है, आर eight point three one four, T two कितना है थ्री ट्वेंटी, टी वन कितना है थ्री हंड्रेड। यहाँ से आप डायरेक्ट एक्टिवेशन एनर्जी का मैग्नीट्यूड फाइंड कर सकते हैं बेटा। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का Solution. आगे चलें बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पढ़ते हैं बच्चों। The rate of production of ammonia in N two plus three H two gives two N H three is three point four kilogram per minute. The rate of consumption of hydrogen is, ठीक है डियर बच्चों, रिएक्शन दे रखा है nitrogen gas, question number twenty six है, nitrogen N two gas plus three moles of hydrogen gas gives two moles of ammonia gas, two moles of N H three gas. और rate of production of ammonia यानी कि आपको दे क्या रखा है D N H three upon D T, और वो भी कैसा वन बाई, पहले तो हमको दिया क्या केवल D N H three upon D T दिया बेटा, तो D N H three upon D T का मैग्नीट्यूड दे रखा है थ्री पॉइंट फोर किलोग्राम पर मिनट, ये दे रखा है। The rate of consumption of hydrogen यानी कि D H two upon D T पूछ रहा है, कैलकुलेट क्या करना है, D H two upon D T calculate करना है बच्चों, ये पूछा हुआ है। तो सबसे पहले बेटा ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए डिफरेंशियल रेट इक्वेशन बना लो। डिफरेंशियल रेट इक्वेशन बनेगा माइनस डिक्रीज को शो कर रहा है, तो D N two upon D T is equal to the one by three D H two upon D T becomes equal to the one by two D N H three upon D T, इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है डियर। अब बच्चों जो दे रखा है और जो पूछा हुआ है उन दोनों को इक्वल कर दो आप, यानी कि हाइड्रोजन के बारे में बात कर रहा है और अमोनिया के बारे में बात कर रहा है, तो इन दोनों को अलग से उठा के इधर लिखेंगे तो one by three D H two upon D T becomes equal to the one by two D ammonia upon D T. अब बच्चों यहाँ से D N S three upon D T तो दे रखा है, D H two upon D T find करना है, कैलकुलेट क्या करना है, ये थ्री को इधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा D H two upon D T is equal to the three ऊपर शिफ्ट हो जाएगा तो three by two into D N S three upon D T. D N S three upon D T कितना दे रखा है देखो थ्री पॉइंट फोर, वैल्यू पुट कर दो बच्चों, ये वन पॉइंट सेवन टाइम्स कैंसिल हो गया, यहां से आपको आंसर मिलेगा फाइव पॉइंट वन किलोग्राम पर मिनट, ये आपका आंसर चला जाएगा बेटा। किसके लिए, D H two upon D T के लिए, rate of disappearance of hydrogen. It means answer will be first for question number twenty six. आगे चलें बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अगला क्वेश्चन देख रहे हैं question number twenty seven. Question number twenty seven पढ़ रहे हैं बेटा अपन। ट्वेंटी सेवन क्या है देखें, graph between concentration of the product and time of the reaction A to B is of the type, hence the graph between minus d upon dt and time will be of the type. ठीक है, तो आपको जो ग्राफ दिया है बेटा ये दे रखा है कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट x, ये प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन x है और x axis पर लिखा है बेटा टाइम को, तो x प्रोपोर्शनल टू t दिख रहा है, x प्रोपोर्शनल टू t दिख रहा है क्योंकि ओरिजिन से पास हो रहा है, क्योंकि जीरो ऑर्डर में रिएक्शन क्या होता है x equal to K T, x equal to K T से आप देख सकते हैं x directly proportional to t straight line, इसका मतलब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, जीरो ऑर्डर का है, रिएक्शन का ऑर्डर जीरो है। अब बात करेंगे जीरो ऑर्डर के लिए, तो रेट का ग्राफ पूछा हुआ है, रेट टाइम के साथ जीरो ऑर्डर में बेटा चेंज नहीं होती है, चाहे कंसंट्रेशन कितनी भी हो जाए। इसका मतलब रेट का जब ग्राफ देखेंगे तो आपको कांस्टेंट ग्राफ दिखेगा। ये minus D A upon D T किसको शो कर रहा है, रेट ऑफ रिएक्शन को शो कर रहा है। Rate of reaction for zero order remains constant with respect to time. ठीक है डियर, तो टाइम के रेस्पेक्ट में रेट चेंज नहीं होगा क्योंकि R equal to K into concentration of A power zero, zero order के लिए इस तरह का रेट इक्वेशन लिखा जाता है। अब बच्चों ए पावर जीरो तो वन हो जाएगा, किसी की भी पावर जीरो तो वन होता है, तो यहां से आर इक्वल टू के यानी कि रेट कैसा रहेगा जीरो ऑर्डर के लिए, कांस्टेंट रहेगा। तो आपका ग्राफ देखेगा perpendicular line to the rate of reaction. It means answer should be third for question number twenty seven. आगे चले बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 28 पढ़ते हैं। Unit of rate constant for zero order reaction is, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए जो यूनिट होगा बेटा के का, वो होगा mole upon litre into second, mole upon litre into second, यानी कि आंसर थर्ड जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 में answer third. Next question number 29, plot between concentration versus time for zero order reaction is represented as, ठीक है डियर। तो ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन में आपसे सीटी और टाइम के बिटवीन ग्राफ पूछा हुआ है, कैसे फॉर्म करेंगे देखें। तो जनरली अपन ने अभी अभी लिखा है बेटा जीरो ऑर्डर की रिएक्शन की जो इक्वेशन है वो प्रोडक्ट के लिए या चेंज इन कंसंट्रेशन के लिए x equal to K T होती है। देखना बेटा question number 29 for zero order, अगर आप बात कर रहे हैं जीरो ऑर्डर की, तो बच्चों जीरो ऑर्डर में रिएक्शन क्या है, इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन बनेगा x equal to K T. X जो है वो क्या है, चेंज इन कंसंट्रेशन है बेटा, और इस x को लिखेंगे initial concentration minus final concentration, यानी कि C naught minus C T, C naught minus C T equal to K T. मुझे सी टी वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाना है, तो ऐसे केस में माइनस से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये हो जाएगा C T minus C naught equal to minus K T, ठीक है डियर। सी नॉट को उधर शिफ्ट करूंगा तो C T equal to C naught minus K T ऐसा दिखाई देगा। अब सी टी को तो वाई एक्सिस पर रखूंगा, ये इंटरसेप्ट सी हो जाएगा सी नॉट, और स्लोप जो है माइनस के के इक्वल दिखेगा, और टाइम को बेटा एक्स एक्सिस पर रखेंगे तो ऐसे केस में स्ट्रेट लाइन ग्राफ दिखेगा, बट स्लोप कैसा है, नेगेटिव है। तो graph is straight line with negative slope between C T versus time. इस तरह का ग्राफ आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन में देखने को मिलेगा बेटा। और ये जो इंटरसेप्ट देख रहे हैं ना बेटा, ये इंटरसेप्ट सी नॉट के इक्वल दिखाई देगा। तो ऐसा ग्राफ आपको दिख रहा है ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिख रहा है, C T versus time. Answer should be four for question number 29। Next आगे चलें, क्वेश्चन नंबर 30 देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर 30 क्या है देखो, select the correct diagram for an endothermic reaction that proceed through two steps with the second step is rate determining step. Rate determining step बेटा वो होता है जो स्लो स्टेप होता है। स्लो स्टेप के अकॉर्डिंग आपसे रेट डिटरमाइन करने की बात करेगा, और अगर कोई स्टेप स्लो है तो आप कहेंगे एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा होगी। एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा है मतलब उसका जो कर्व है वो ऊपर उठा हुआ दिखाई देगा सेकंड स्टेप में, ठीक है। और फर्स्ट स्टेप का जो कर्व है वो कैसा होगा, लो दिखाई देगा। ऐसा जहां पर दिखेगा वही क्या होगा बेटा, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगा। तो देख सकते हैं फर्स्ट में आपको पहले में एक्टिवेशन एनर्जी कम दिख रही है, फिर बाद में एक्टिवेशन एनर्जी आपको ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है डियर। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्टी के ग्राफ्स को आप चेक करो सारे, तो जैसे ही आप इन ग्राफ्स को चेक करोगे बेटा, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी के लिए आप देखें सेकंड ग्राफ में देखें, बट इतनी ज्यादा डिक्रीज नहीं दिख रही है। तो फोर सेकंड ऑप्शन में फर्स्ट की ज्यादा है, सेकंड की कम है, थर्ड ऑप्शन में दोनों की इक्वल है, और फोर्थ ऑप्शन में बेटा फर्स्ट की एक्टिवेशन एनर्जी कम है, तो रेट कैसी होगी, फास्ट होगी। और ठीक है, सेकंड जो कर्व है उसकी एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा है, मतलब रेट स्लो होगी। तो आपको आंसर मिलेगा फोर्थ। थर्टींथ क्वेश्चन का आंसर बेटा फोर्थ जाएगा, जिसमें इनिशियली एक्टिवेशन एनर्जी लो है और बाद में एक्टिवेशन एनर्जी हाई है, तो रेट स्लो हो जाएगी, और रेट स्लो हो गई तो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कौन सा हो जाएगा, फोर हो जाएगा। जहां पर एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज्यादा है, rate determining step slow step को बोलते हैं बेटा। और प्रोसेस कैसा है, एंडोथर्मिक है। एंडोथर्मिक का विशेष ध्यान रखना बेटा, क्योंकि एंडोथर्मिक होगा तो ये फॉरवर्ड की वैल्यू ये बैकवर्ड से ज्यादा देखने को मिलेगी, इसलिए मैं आंसर फोर्थ दे रहा हूं बेटा, नहीं तो आंसर फर्स्ट भी जा सकता था। फर्स्ट को एक्सोथर्मिक के लिए लिखा गया है और सेकंड को एंडोथर्मिक के लिए लिखा गया है, इसलिए ऐसा देखने को मिल रहा है बेटा। <coughs> हाँ तो बच्चों आगे चलें, क्वेश्चन नंबर थर्टी तक हो चुका है। अब बात करते हैं इंटीजर्स की, सेक्शन डी जिसे कह रहे हैं अपन। यहां पर क्वेश्चन नंबर वन देखें, फर्स्ट इंटीजर देखेंगे बेटा, total number of black precipitates among the given sulphides. तो अगर सल्फाइड्स की बातें कर रहे हैं और ब्लैक प्रेसिपिटेट्स आप सेलेक्ट कर रहे हैं बेटा, तो इंटीजर नंबर फर्स्ट में, इंटीजर फर्स्ट में ब्लैक प्रेसिपिटेट कौन कौन से होंगे? एक तो सी यू एस ब्लैक है, एक पी बी एस ब्लैक है बेटा, एक एच जी एस बेटा ब्लैक है। तो three precipitates are black. Well S N S yellow colour होगा और आर्सेनिक सल्फाइड भी येलो कलर होगा। तो आंसर जाएगा फर्स्ट में जीरो थ्री, जो कि ब्लैक प्रेसिपिटेटेड है, these are black precipitates. Integer का सेकंड क्वेश्चन देखो बेटा, number of cation which belong to fourth group. Fourth group में होते हैं बेटा मैग्नीज, जिंक। फोर्थ ग्रुप में कौन कौन से कैटायन होंगे? M N plus two, Z N plus two, N I plus two और सी ओ प्लस टू। इनमें से कौन कौन सा यहां पर दिख रहा है? एक तो दिख रहा है एम एन प्लस टू और दूसरा दिख रहा है बेटा जेड एन प्लस टू। तो there are two cations which are belong to fourth group, it means answer should be zero two.
Next question number 3 integer के लिए, the half life period of a radioactive isotope is 1.5 hours. ठीक है, the mass of it that remains undecayed after 6 hours. ठीक है, टोटल टाइम दे रखा है 6 hours. Initial mass of isotope was 32 gram. ठीक है, तो सबसे पहले number of half lives calculate कर लो। नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स क्या होते हैं बेटा? Total time upon half life, T upon T half. यहां से 4 हाफ लाइफ्स आपको देखने को मिलेंगे बेटा। और remaining amount, remaining amount calculate करने के लिए फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, क्या होता है? Initial amount upon 2 power half life, half lives की नंबर। तो A naught initial amount 32 है और क्या हो जाएगा ये, इसको अपन ऐसे नहीं लिख सकते, ठीक है डियर, तो इसको आपको लिखना चाहिए। चलो मैं फॉर्मूला को ही सही कर लेता हूं। इसको लिखेंगे one by two power half lives और ए नॉट को बाहर लिख लेंगे मल्टीप्लाई में, तो 32 इंटू वन बाई टू की पावर 4 कर दो बेटा। तो वन बाई टू की पावर कितना हो गया, फोर, वन बाई टू की पावर 4 करेंगे तो वन अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा। तो थर्टी टू अपॉन सिक्सटीन करेंगे तो यहाँ से आपको 2 ग्राम मिलेगा बेटा, यानी कि आंसर होगा 2 ग्राम। आपका आंसर जाएगा 2 gram for question number third in integer. आगे चलें, इंटीजर का क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ इंटीजर। हाँ बेटा, क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ते हैं। The standard oxidation potential of Ni to Ni plus 2 electrode is 0.236 volt. If this is combined with the hydrogen electrode in acidic solution, at what pH of the solution will the measured EMF be 0 at 25 degree Celsius? ठीक है डियर, तो निकल इलेक्ट्रोड को हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ कंबाइन कर रहा है, तो निकल तो ऑक्सीडाइज होगा बेटा, एनोड बनेगा, और हाइड्रोजन कैथोड बनेगा, रिड्यूस होगा बेटा। तो Ni solid to Ni plus two aqueous oxidation होगा, साथ में H plus ion aqueous ये रिड्यूस हो जाएगा बेटा H2 gas. इस तरह का सेल रिप्रेजेंटेशन यहां से बनने वाला है। अब बच्चों अगर रिएक्शन लिखी जाए तो रिएक्शन बनेगी Ni solid plus two H plus ion aqueous, balance reaction लिख रहे हैं, ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा Ni plus two aqueous, साथ में इवॉल्व होगी बेटा हाइड्रोजन गैस। इस तरह का केस देखने को मिलेगा। अब बच्चों पार्शियल प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन तो आपको वन एटीएम दे रखा है, Ni plus two की कंसंट्रेशन भी 1 मोल पर लीटर दे रखी है, ठीक है। और H plus की कंसंट्रेशन निकालनी है तो नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दो बेटा, E cell equal to the E naught cell minus point zero five nine one upon N log base ten concentration of product यानी कि concentration of N I plus two, यहाँ क्या हो जाएगा partial pressure of hydrogen upon इधर मिलेगा, ये तो सॉलिड है तो वन ले लेंगे, और यहाँ बचेगा कंसंट्रेशन ऑफ H plus का स्क्वायर। बच्चों पी एच टू वन दे रखा है, ये भी वन दे रखा है, बचेगा कौन, वन अपॉन एच प्लस का स्क्वायर। यहां से ई सेल को जीरो करना है, ई नॉट सेल गिवन है आपको, कितना दे रखा है जीरो पॉइंट टू थ्री सिक्स, ठीक है, minus point zero five nine one, N value reaction से देख रहे हैं टू आ रही है, लॉग बेस टेन, ये कितना बच रहा है one upon concentration of H plus का स्क्वायर, ये बच जाएगा। अब बच्चों टू को इधर ले आओगे, टू को इधर ले आओगे तो ये जीरो हो जाएगा फाइनली, तो टू को इधर लाते जीरो होते ही बचेगा क्या जीरो पॉइंट टू थ्री सिक्स, इसको इधर शिफ्ट कर लें तो माइनस का zero point two three six is equal to the, इधर क्या बच रहा है माइनस का point zero five nine one, two तो खत्म हो ही गया है, इधर क्या रह गया log base ten one upon H plus का स्क्वायर, ये बच रहा है। माइनस से मल्टीप्लाई कर दो इक्वेशन को तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू थ्री सिक्स, या इसको मैं सीधे ही, हाँ एक काम कर सकते हैं, इसको अपन लिखते हैं माइनस से मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, इसको कर लेते हैं बेटा माइनस लॉग, इसको ऊपर ले जाते हैं तो प्लस का हो जाएगा, यानी कि ये बन जाएगा माइनस का zero point two three six equal to the plus का zero point five nine point zero five nine one, और इसको लिख लेते हैं log base ten H plus का स्क्वायर, इस एच प्लस को ऊपर ले जाएंगे तो ये माइनस की जगह प्लस बन जाएगा। अब ये लॉग एम पावर एन है तो टू को आगे ले आएंगे, एन लॉग एम कर देंगे, ये हो जाएगा minus zero point two three six equal to zero point zero five nine one, two को आगे शिफ्ट कर देंगे, बचेगा कितना लॉग एच प्लस एन। अब माइनस से इस माइनस को उधर मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा zero point two three six plus का बन जाएगा, ये माइनस इधर आ जाएगा तो minus log of H plus N को अलग ले जाएंगे, अपॉन में बचा लेंगे point zero five nine one into two, ये बच गया किसके equal minus log of H plus N के इक्वल, ये बच गया है। और बेटा minus log of H plus N तो पीएच होता है, यानी कि ये जो पूरी कैलकुलेशन करने पर आपको मिल रहा है वही क्या है पीएच का आंसर है बेटा। यहां से जो आपको आंसर मिल रहा है यही क्या है minus log of H plus N है, यानी कि पीएच है बेटा, ठीक है। तो कैलकुलेट करके देख सकते हैं इसको आप, टू से इसको कैलकुलेट किया आपने तो पॉइंट वन और हो जाएगा पॉइंट वन और ये हो जाएगा एट, ठीक है। और इसको इसको सॉल्व कर देंगे यहाँ से point zero five nine one से इसको डिवाइड कर दो तो बेटा ये टू टाइम्स कैंसिल होगा तो पीएच का वैल्यू टू आ जाएगा, यानी कि यहाँ से पीएच आपको मिलनी चाहिए टू। ये आपका आंसर होना चाहिए बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। कैलकुलेशन वापस देख लें एक बार, कहीं गड़बड़ तो नहीं हुआ है। हाँ, कैलकुलेशन में गड़बड़ किया अपन ने बेटा, ये यहाँ पर पॉइंट जीरो टू थ्री सिक्स है और ये टू इसके नीचे भी आएगा बेटा, ठीक है, और दोनों के नीचे टू आएगा ये, और दोनों के नीचे टू आएगा तो इसका कैलकुलेशन अलग हो जाएगा बेटा। ये पॉइंट वन वन एटी बचेगा यहाँ पर और पॉइंट वन वन एटी बचेगा, इसका मतलब टू टाइम्स हो जाएगा ये, यानी कि पी एच टू के प्लेस पर बेटा टू इंटू टू फोर मिलने वाली है, तो आपका answer P H equal to four आएगा बेटा। यहाँ से आपका आंसर जाएगा बेटा पी एच इक्वल टू फोर, तो आपका इंटीजर का आंसर जाएगा जीरो फोर। तो कैलकुलेशन मिस्टेक ना करें, कैलकुलेशन मिस्टेक से आपका आंसर चेंज हो सकता है, इसलिए आपका नेक्स्ट जो नेट आंसर मिल रहा है वो पीएच के इक्वल फोर मिलेगा बेटा। इस तरह से आप इंटीजर का आंसर लिखेंगे जीरो फोर। ये था question number fourth for integer. आगे चलते हैं बच्चों और लास्ट इंटीजर का क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्या क्वेश्चन है देखो, calculate the order of reaction for which rate becomes half if volume of container having same amount of reactant is double. Volume of container having same amount of reactant is double, यानी वॉल्यूम डबल कर रहा है, ठीक है, वॉल्यूम डबल कर देगा बट अमाउंट को सेम रख रहा है, तो रेट जो है वो डिपेंड करती है बेटा कंसंट्रेशन पर, ठीक है। पावर एन लगा लेते हैं। अब रेट कैसी हो जाती है, हाफ। रेट जो इसको आर वन लिख लेते हैं, इसको ए वन लिख लेते हैं। R two equal to the K into active mass of A two power N. अब बच्चों रेट जो है इनिशियली are थी, रेशियो कर दें दोनों का, और बाद में हो गई आर बाई टू हाफ, के तो कांस्टेंट है। वॉल्यूम कंसंट्रेशन क्या लिख क्या लिख सकते हो आप, एन अपॉन we, यानी कि वॉल्यूम के इनवर्स लिए रेट, तो यहाँ बचेगा V two upon V one, power ले लेंगे बेटा एन, ठीक है। अब वॉल्यूम को क्या कर रहा है टू टाइम्स, यानी कि टू भी कर रहा है इसको, तो ऐसा लिख लेंगे R upon R by two, two ऊपर चला जाएगा, equal to V two, V two को कर रहा है टू we और इनिशियल वॉल्यूम we है, पावर एन, वी से वी काट दो, आर से आर काट दो, बोलो इधर टू पावर वन दिख रहा है और इधर टू पावर एन, कंपेरिजन कर लो बेटा, बेस सिमिलर है, तो यहां से एन इक्वल टू क्या आ जाएगा वन, यानी कि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बेटा वन हो जाएगा। Order of reaction is वन, आपका आंसर जाएगा जीरो वन। इस तरह से अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बेटा, ठीक है डियर। तो ये था बच्चों, ये था JEE मेंस के सारे क्वेश्चंस का Solution. इस तरह से हमने सारे सिंगल चॉइस क्वेश्चंस और इंटीजर्स को सॉल्व किया है, ठीक है डियर। Thank you.